जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे आज आप makar rashi वालों के लिए एक नई वीडियो लेकर के, नया विषय लेकर के आया हूं और इस वीडियो का मकसद है आपको थोड़ा सा सावधान करना। देखिए मित्रों, वीडियो कभी-कभी नकारात्मक होती है लेकिन वो आपके फ़ायदे के लिए होती है। सच्चाई को makar rashi वाले अच्छी तरह स्वीकार करना जानते हैं, अतः आप भी वास्तविकता को स्वीकार करना सीखें। और आज की वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है मित्रों, क्योंकि गुरु और राहु की नज़दीकियां बढ़ रही हैं, तो इसीलिए वीडियो में आप सभी बने रहिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। मित्रों, डायरेक्ट कॉल ना करें, मैसेज करें। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत बिना विलंब किए। देखिए मित्रों, एक तो आप सभी makar rashi वालों पर shani ki sade sati का थर्ड फेज चल रहा है और थर्ड फेज में फिलहाल शनि देव पॉजिटिव चल रहे हैं, ये अच्छी बात है। पंद्रह जून सत्रह जून तक, ठीक है, ये अच्छी बात है। किंतु अभी हमारा फोकस होगा guru चांडाल दोष, ठीक है। जैसे ही 22 अप्रैल 2023 को गुरु ने मेष राशि में प्रवेश किया, वैसे ही गुरु राहु का चांडाल दोष निर्मित हो गया। चांडाल दोष कब निर्मित होता है? जब गुरु राहु से डिग्री में कम होते हैं तब चांडाल दोष का निर्माण होता है। तो अब क्या है कि धीरे धीरे अब राहु और गुरु की नज़दीकियां भी बढ़ना शुरू हुई 22 अप्रैल के बाद, और अब इस मई के महीने में फिलहाल आज के डेट में राहु और गुरु एक दूसरे के सामने आ चुके हैं। ये guru चांडाल दोष की प्रबलता है जो कि 15 जून तक देखने को मिलेगी। अभी से लेकर 15 जून तक आपके लिए सावधानी का समय रहेगा makar rashi वालों, क्योंकि अभी गुरु राहु चूंकि दोनों एक दूसरे के कट्टर शत्रु हैं, राहु राक्षस हैं और गुरुदेव देवताओं के गुरु हैं। राहु तामसिक ग्रह हैं तो गुरुदेव सात्विक ग्रह हैं, दोनों में कहीं भी किसी भी प्रकार का मेल नहीं है। राहु अंधकार हैं तो गुरु उजाला हैं।
तो अब दोनों आमने सामने की पोजीशन में आ गए हैं और अब जैसे कि राहु पीछे निकलते हैं, गुरु आगे निकलते हैं, तो ये पीछे और आगे आने जाने के क्रम में एक ऐसा सिचुएशन आता है जब दोनों एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने होते हैं। वो स्थिति सबसे ज़्यादा डेंजर होती है और उस समय गुरु चांडाल दोष सबसे प्रबलता पर रहता है, जो कि अभी इस समय है। तो इस समय आपको थोड़ी सी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा गुरु राहु के चांडाल दोष के कारण। अब ये गुरु राहु का चांडाल दोष आपके चतुर्थ भाव में बन रहा है। चतुर्थ भाव किसका होता है? सुख का भाव होता है, माता का भाव होता है, वाहन का भाव होता है, जमीन जायदाद प्रॉपर्टी का भाव होता है। तो इसका सबसे बड़ा इफेक्ट आप अभी ये महसूस कर रहे होंगे कि आप किसी न किसी कारण से आपके सुखों में कमी आई होगी, या तो आपकी पर्सनल प्रॉब्लम के कारण या तो पारिवारिक प्रॉब्लम के कारण आपके सुखों में आपका जो परिवार है वो भी आ जाता है। तो जब गुरु चांडाल दोष राहु चतुर्थ भाव में प्रबल हुआ है तो आपके सुखों में कमी, पारिवारिक सुखों में कमी आएगी। हो सकता है परिवार के एक से ज़्यादा सदस्य बीमार पड़ें, खास तौर पर चतुर्थ भाव माता का होता है, माता के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़े। हो सकता है आपके पिता के स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़े, भाई बहनों के स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़े, या हो सकता है कि झगड़ा कलह कलेश आपको देखने को मिले, तभी तो जाकर आपके सुखों में कमी आएगी चांडाल दोष के कारण। तो ये बैड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकता है। मित्रों, अभी से लेकर के 15 जून तक, क्योंकि 15 जून के बाद तो गुरु की डिग्री बढ़ जाएगी और उसके बाद इस विषय पर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा, तब तो फिर काफ़ी आनंद आएगा, लेकिन अभी फिलहाल आपको सावधान रहना होगा। चतुर्थ भाव वाहन का भी होता है, तो इस समय आप अनुभव करेंगे कि आपका वाहन बार-बार बिगड़ रहा होगा या बिगड़ करके रखा होगा या बनवाने के बाद भी बिगड़ जाता होगा, या फिर आपको वाहन चलाते समय कभी-कभी दुर्घटना जैसी स्थितियों का सामना करना पड़ता होगा और इस समय वाहन आपको संभल करके चलाना भी है। वाहन के मामले में, सॉरी लाइट चली गई है लेकिन ये वीडियो मैं बंद नहीं करूंगा। वाहन के मामले में आपको थोड़ा सावधान रहना है वाहन चलाने के मामले में, ठीक है मित्रों। अब चतुर्थ भाव जमीन जायदाद प्रॉपर्टी का भी होता है, तो किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी को खरीदने के मामले में आपको सावधान रहना है, ठीक है मित्रों। किसी भी प्रकार की प्रॉपर्टी को खरीदने से पहले उसकी अच्छी तरह जांच परख कर लें और 15 जून के बाद ही आप उसे खरीदें, वरना आपके साथ फ्रॉड हो सकता है।
किसी प्रकार की पैतृक संपत्ति को लेकर के विवाद का सामना अगर अभी आप कर रहे हैं तो 15 जून तक आप रुक जाएं, उसके पश्चात तो फिर समस्या का निपटारा बिल्कुल आसान हो जाएगा। इस समय इस समय आपको दो प्रकार से तकलीफें आ रही हैं। एक तो गुरु राहु के आमने सामने की डिग्री के वजह से चांडाल दोष का ये दुष्प्रभाव, और दूसरा नीच के मंगल का दुष्प्रभाव। नीच के मंगल के ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी guru chandal dosh का जो ये वीडियो है इसके प्रति आपको मैं सावधान कर रहा हूं, इसीलिए अभी सावधान रहिएगा। अब देखिए, अब गुरु राहु आमने सामने हैं तो गुरु क्या है? आपकी बुद्धि, आपके सत्वगुण, आपके धर्म कर्म के कारक हैं। अब राहु गुरु पर अपना बैड इफेक्ट डालने का प्रयास करेगा तो धर्म कर्म से आपका मन विचलित हो सकता है, लेकिन आप धर्म कर्म में अपना मन लगाइए, लगाएंगे तो guru chandal dosh का प्रभाव कम होगा। और आपको क्या करना है, नारायण कवच का ज़्यादा से ज़्यादा पाठ करना है, ठीक है। नारायण कवच का ज़्यादा से ज़्यादा पाठ करना है, जिससे कि guru chandal dosh की प्रबलता से आपको राहत मिले। अभी फिलहाल आपके स्वास्थ्य पर भी बुरा असर पड़ता हुआ देखा जा सकता है, खास तौर पर पेट में जलन, डाइजेशन में प्रॉब्लम, आपकी कमर में दर्द या आपके माता-पिता के स्वास्थ्य में प्रॉब्लम, आंखों में जलन, इस तरह की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। तो इस मामले में आपको थोड़ा अपने सेहत का ध्यान रखना है अभी से लेकर के 15 जून तक। गुरु राहु की डिग्री आसपास रहेगी और जून के महीने में 10 जून से तो धीरे-धीरे गुरु राहु से काफ़ी आगे आ जाएंगे और राहु डिग्री में कम हो जाएंगे, गुरु डिग्री में ज़्यादा हो जाएंगे। तब उसके बाद सिचुएशन बिल्कुल चेंज हो जाएगी, बिल्कुल पॉजिटिव हो जाएगी। आपके लिए काफ़ी फ़ायदे का ये सौदा होगा। इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कैसे। ठीक है मित्रों, तो नारायण कवच का पाठ कीजिए, गुरुवार के दिन भगवान विष्णु की आराधना कीजिए और उन्हें केले चढ़ाइए। एक पीस केला ले लीजिए, दो पीस ले लीजिए, आधा दर्जन ले लीजिए, ये आपकी मर्जी, उन्हें केला चढ़ाइए। ठीक है, ये उपाय आपको काफ़ी मदद करेगा। सबसे ज़्यादा ठोस उपाय है नारायण कवच का पाठ करना, तो आप इसका पालन कीजिए, सुखी रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते एक बार फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। तो मित्रों, चलता हूं मैं। जय शिव शंकर।